हाय फ्रेंड्स, Ronitacademy में आपका स्वागत है। मैं हूं रोहित और मैं आज डिस्कस करने वाला हूं 25/1/2022 के महत्वपूर्ण current affair. Exam point of view से मैं बहुत ही सेलेक्टेड क्वेश्चन लेकर आया हूं। आज के 25/1/2022 के जितने भी करंट अफेयर होंगे आज मैं उसको डिस्कस और डिटेल में डिस्कस करने वाला हूं। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि वीडियो को शुरू से अंत तक देखें और यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन क्या है? यह है, भारत और किस देश की सेना ने बंगाल की खाड़ी में समुद्री आत्मरक्षा बल अभ्यास किया? तो किस देश की सेना ने किया? तो ये किया है जापान देश की सेना ने। भारत और जापान देश की सेना ने किया है। अब किसके किसके बीच हुआ है? भारत और जापान के बीच। और ये कहाँ लिया गया, कहाँ पे, कौन से जगह में? तो ये बंगाल की खाड़ी में ये अभ्यास हुआ। और इसमें कौन आर्मी इन्वॉल्व थी? तो इन्वॉल्व आर्मी थी भारतीय नौसेना और जापानी नौसेना के बीच में हुई थी ये अभ्यास। और यहाँ के पीएम कौन है जापान के? तो यहाँ के पीएम है फूमियो किशिदा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, लॉन्च पुस्तक the untold story of inconvenient nationalist के लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं चंद्रचूड़ घोष। कौन है? चंद्रचूड़ घोष। अब ये पुस्तक क्या है? तो पुस्तक में स्वतंत्र भारत के विकास, सांप्रदायिकता, भू राजनीतिक और राजनीतिक विचारधारा के बारे में सुभाष चंद्र बोस के विचार और राय शामिल है। मुख्यतः चंद्रचूड़ घोष जो किताब लिखे हैं द क्या है, Bose the untold story of inconvenient nationalist, इसमें सुभाष चंद्र बोस के विचार और राय शामिल हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिग बैश लीग में खेलने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बने हैं? तो ये कौन बने हैं? उन्मुक्त चंद, जो कि भारतीय खिलाड़ी हैं। और इन्होंने क्या किया है? पहले बिग बैश लीग में खेलने वाले पहले खिलाड़ी बने हैं। तो बिग बैश लीग जो है एक ऑस्ट्रेलिया में खेले जाने वाला एक टी ट्वेंटी क्रिकेट लीग है। टी ट्वेंटी फॉर्मेट का है ये लीग, ना कि ओडीआई और ना कि टेस्ट, ये टी ट्वेंटी क्रिकेट लीग है। इसका स्टार्टिंग कब हुआ था, शुरुआत कब हुआ था? तो इसका शुरुआत हुआ था 2011 में। किसके द्वारा? ऑस्ट्रेलिया द्वारा। किसके द्वारा? ऑस्ट्रेलिया द्वारा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑक्सफैम इंडिया रिपोर्ट के अनुसार भारत में कितने नए अरबपति बने? तो ऑक्सफैम इंडिया रिपोर्ट के अनुसार भारत में टोटल 40 यानी कि 40 अरबपति बने हैं। अगला क्वेश्चन है, किस संस्थान को the national startups award NSA में देश का सर्वश्रेष्ठ त्वरक पुरस्कार मिला है? तो ये मिला है किसे? इंडिया एक्सेलरेटर को। किसे मिला है सर्वश्रेष्ठ त्वरक पुरस्कार? तो ये मिला है इंडिया एक्सेलरेटर को। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस संत की 216 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया है? तो ये कौन से संत थे, इनका नाम क्या था? इनका नाम रामानुजाचार्य था। ये कहाँ के रहने वाले थे? तो हैदराबाद के रहने वाले थे। और कहाँ अनावरण किया गया है? तो कब अनावरण किया गया? तो 5 फरवरी 2022 को अनावरण किया गया, इनकी एक हजारवीं जयंती के उपलक्ष्य में। रामानुजाचार्य ग्यारहवीं सदी के संत और क्रांतिकारी समाज सुधारक थे। और जो ये प्रतिमा का अनावरण किए हैं नरेंद्र मोदी ने, तो इस प्रतिमा को समानता की मूर्ति यानी कि स्टैच्यू ऑफ इक्वलिटी कहा जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्या कहा जाएगा? Statue of equality. Statue of unity भी एक है और ये है statue of equality. Next question क्या है देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मेकोंग बोरोक दिवस कहाँ मनाया गया? तो कहाँ मनाया गया? त्रिपुरा में। ये जो है त्रिपुरी भाषा के दिवस के रूप में भी जाना जाता है। क्या? तो मे, मेकोंग बोरोक को हम क्या जानते हैं? त्रिपुरी भाषा दिवस के रूप में भी जानते हैं। 19 जनवरी को भारतीय राज्य त्रिपुरा में प्रतिवर्ष मनाया जाता है। कितने तारीख को? 19 जनवरी को। ये कैमा कोक बोरोक दिवस था? तो ये था चौवालीसवां कोक बोरोक दिवस था त्रिपुरा का। यहाँ के सीएम कौन है? तो यहाँ के सीएम हैं विप्लव कुमार देव। और यहाँ के गवर्नर कौन है? तो सत्यदेव नारायण आर्या। त्रिपुरा के कौन है governor? Satyadev Narayan Arya. Next question क्या देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the legend of Birsa Munda नामक पुस्तक का विमोचन किसने किया? तो आंसर इसका क्या हो जाएगा? सही जवाब, इसका सही जवाब हो जाएगा महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी ने। किसने किया? महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी ने। अब इसके राइटर कौन थे, कौन लिखे थे ये पुस्तक? तो ये थे तुहिन ए सिन्हा और अंकित वर्मा, दोनों ने लिखा था। अब पुस्तक जो है ये कम प्रसिद्ध प्रसिद्ध आदिवासी नायक किन के बारे में है? बिरसा मुंडा की कहानी है ये पुस्तक में, the legend of Birsa Munda. लिखा किसने है? तुहिन ए सिन्हा ने और अंकित वर्मा ने। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे जल नहीं होगा दोस्त, यहाँ पे होगा हाल ही में, हाल ही में किस अभिनेत्री को association of working women award से सम्मानित किया गया? तो ये कौन थे अभिनेत्री? ये हैं सुष्मिता सेन। पूर्व मिस यूनिवर्स को उनके शो आर्या टू के लिए एक टीवी श्रृंखला में एक महिला अभिनेता द्वारा उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए सम्मानित किया गया इस पुरस्कार से। अब आर्या टू ये जो सीरीज है ये किसके द्वारा बनाई गई? तो ये बनाई गई है राम माधवानी द्वारा। कब रिलीज हुई थी? 10 दिसंबर 2021 को रिलीज हुई थी आर्या टू। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे प्रतिष्ठित प्रतिष्ठित जेनेसिस पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया? प्रतिष्ठित जेनेसिस पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया? तो ये हैं अल्बर्ट बोरला को सम्मानित किया गया है जेनेसिस पुरस्कार से। अब आगे चलते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे केंद्र शासित प्रदेश का पहला दूध गांव मिल्क विलेज घोषित किया गया? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्त, मिल्क विलेज किसे घोषित किया गया? तो जम्मू और कश्मीर के किस बस्ती को? तो ये जेरी बस्ती नामक एक है, जम्मू और कश्मीर में एक जगह है जेरी बस्ती, उसको दूध गांव घोषित किया गया है, मिल्क विलेज, केंद्र शासित प्रदेश का पहला मिल्क विलेज। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाषाओं पर इंटरनेट पैनल का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो ये बनाया गया है विजय शेखर शर्मा को। किसे? विजय शेखर शर्मा को। विजय शेखर शर्मा कौन है? तो ये हैं पेटीएम के सीईओ हैं विजय शेखर शर्मा, और इन्हें भाषाओं पर इंटरनेट पैनल का ब्रांड एम्बेसडर भी बनाया गया है। तो उम्मीद है दोस्त आपको ये सेशन और ये वीडियो अच्छा लगा होगा। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट करके बताएं कि नेक्स्ट किस टॉपिक पे मैं वीडियो लाऊं। यदि आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। धन्यवाद।